नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। मैं पूनम आपके साथ। कांग्रेस नेता राहुल गांधी राजाखेड़ा धौलपुर के मनिया कस्बे में जनसभा को संबोधित कर रहे हैं। उन्होंने कहा, बीजेपी की मीटिंग में सब लोग भारत माता की जय करते हैं। ये भारत माता है कौन? ये भारत माता भारत की जनता है। हम भारत की जनता की जय करते हैं। आज सबसे बड़ा सवाल है कि सोने की चिड़िया में किसकी कितनी भागीदारी है। सवाल ये है कि आज देश में धन को कैसे बांटा जा रहा है, किसके हाथ में जा रहा है। क्या सचमुच में हिंदुस्तान का धन भारत माता की जनता के हाथ में जा रहा है या फिर भारत माता का धन चुने हुए लोगों के हाथ में जा रहा है? हर भाषण में नरेंद्र मोदी कहते थे कि मैं ओबीसी का हूँ। पिछड़ों की आज हिंदुस्तान में क्या आबादी है किसी को नहीं मालूम। मैंने पार्लियामेंट में कहा कि हम भारत माता की जय करते हैं, लेकिन भारत माता में किसकी कितनी आबादी है नहीं मालूम। मैंने जाति जनगणना की मांग की। उस दिन के बाद नरेंद्र मोदी के भाषण बदल गए। उसके बाद से नरेंद्र मोदी कहते हैं कि हिंदुस्तान में एक जात है, वो है गरीब। हिंदुस्तान को एमपी एमएलए नहीं चलाते, नब्बे अफसर हिंदुस्तान की सरकार को चलाते हैं। नब्बे में से पिछड़े वर्ग के कितने आईएएस ऑफिसर हैं? नब्बे में से एक अफसर आदिवासी, तीन अफसर दलित। आज पिछड़ों की आबादी पचास प्रतिशत, लेकिन हिस्सेदार पाँच परसेंट। मोदी कहते हैं कि पिछड़ों की सरकार चल रही है। अगर पिछड़ों की सरकार होती तो नब्बे में पचास प्रतिशत अफसर ओबीसी के होते। जेब कतरे सबसे पहले क्या करते हैं? सबसे पहले तीन लोग आते हैं, अकेला नहीं आता। एक बंदा आता है, आपके ध्यान को इधर उधर करता है, पीछे एक और बंदा आता है, वो जेब काट देता है। तीसरा बंदा देखता है कि जिसका जेब कटी उसने आवाज़ की तो उस पर हमला कर दें। ध्यान बटाने वाला नरेंद्र मोदी, जेब काटने वाला अडानी और लाठी मारने वाला अमित शाह। इसी के साथ बने रहे Asia News India के साथ। धन्यवाद।